ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है developmentalmilestones. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारे preventive medicine in obstetric paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला topic, that is developmentalmilestones. ठीक, तो भाई developmentalmilestones क्या होता है ये आपको याद होगा, हमने ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले पार्ट में पढ़ा था कि जो डेवलपमेंट है उसमें हम चार चीजों में डेवलपमेंट बच्चे का देखते हैं, that is gross motor development, उसके बाद फाइन मोटर डेवलपमेंट, उसके बाद लैंग्वेज डेवलपमेंट और सबसे आखिरी में सोशल डेवलपमेंट। ये चार डेवलपमेंट हम देखते हैं बच्चे में। फिजिकल ग्रोथ वाले के लिए हमने वीडियो डाल दिया है, आप वहां देख सकते हैं। ठीक, तो सबसे पहले आता है हमारा ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट कि भाई ग्रॉस मोटर का मतलब क्या, ग्रॉस रूप से बच्चे में डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं। फाइन मोटर डेवलपमेंट, फाइन काम वो कर पा रहा है कि नहीं, मतलब चीजों को पकड़ना, लिखना, उसके अलावा कपड़े पहन पाना या फिर स्पून से खाना खा पाना, ये सारी चीजें फाइन मोटर डेवलपमेंट में आती हैं। लैंग्वेज डेवलपमेंट में वही मोनोसिलेबस, बायोसिलेबस, कब एक शब्द बोल पाता है, कब आठ से दस, कब पूरा सेंटेंस, कब अपने बारे में कुछ बता पाता है, कब पूरी की पूरी पोएम बोल पाता है, ये सब कुछ आता है लैंग्वेज डेवलपमेंट में। और सोशल डेवलपमेंट में सोशली वो क्या है, जैसे कि लोगों को देख के स्माइल करना, लोगों को देख के डर जाना, लोगों को बाय बाय करना, बॉल खेलना या डोमेस्टिक मिमिक्री, लोगों की नकल करना, ये सारी चीजें सोशल डेवलपमेंट में आती है। ठीक, तो ये चार पॉइंट हम बिहेवियरल डेवलपमेंट या कहना चाहिए developmentalmilestones में देखेंगे। तो सबसे पहले आता है ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट। तो भाई साहब जब बच्चा तीन महीने का होता है ना, तो नेक होल्डिंग करना शुरू कर लेता है। तीन महीने का बच्चा नेक होल्डिंग कर पाता है। नेक होल्डिंग क्या होती है ये देखिए, ये जो छोटू बेबी है आप इसको देखिए, ये ऐसे ऊपर गर्दन करके रुका हुआ है, तो नेक होल्डिंग आप यहाँ छोटू बेबी में देख सकते हो। अब इसको याद कैसे करेंगे, तो भाई तीन महीने का बच्चा नेक होल्डिंग कर पा रहा है, तो ये जो आपका तीन है इसको ऐसे साइड में सोफा टाइप का बना दो, तो ये देखो बच्चा जो है ये नेक होल्डिंग किया हुआ है, दिख रहा है, ये देखो नेक होल्डिंग तीन महीने का बच्चा कर पाएगा, ऐसे आप याद कर सकते हो। फिर आता है रोल ओवर। रोल ओवर का मतलब क्या होता है? रोल ओवर का मतलब होता है कि बच्चा मान लो सीधा लेटा हुआ है तो पलट के वो खुद अपने आप से उल्टा हो जाए। इसको देख लो, ये फोटो है कि ये देखो बच्चा पेट के बल लेटा हुआ है, लेकिन जब बच्चा जो है वो चार से छह महीने का हो जाता है तब वो रोल ओवर कर पाता है, यानी कि जो बच्चा ऐसा लेटा हुआ है वो रोल होके पीठ के बल भी लेट जाएगा। That is actually roll over. देखा आपने? तो इसको कैसे याद रखेंगे कि बच्चा चार से छह महीने का जो है वो रोल ओवर कर जाएगा, तो ये चार से छह के बीच में क्या आएगा? पांच आएगा। तो पांच जो है ये आपको दिख रहा है, पांच जो है इसके बीच में ही देखो ऐसा एक गोला बना हुआ है, तो ऐसा एरो बना दो, तो ये सारे गोले, ये सारा घूमना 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 घूमना, तो पांच साल का बच्चा जो है वो अपने आप से घूम जाएगा, पांच महीने का बच्चा सॉरी, ठीक। तो चार से छह महीने में बच्चा रोल ओवर कर सकता है। उसके बाद आता है छह महीने का जब बच्चा हो जाता है तो वो एटलीस्ट किसी सपोर्ट की मदद से अपने आप बैठ सकता है। कोई आपने सपोर्ट दे दिया पीछे तो वो बैठ सकता है छह महीने की उम्र में। तो यहाँ देखिए आप ये फोटो, ये देखिए छोटू बेबी जो है पीछे हमने सपोर्ट दे दिया, सपोर्ट दे दिया तो छोटू मैंने छोटू बेबी आराम से सपोर्ट के साथ बैठा हुआ है, ठीक। तो that is छह महीने का बच्चा सपोर्ट के साथ बैठ पाता है। इसको याद कैसे करेंगे? इसको याद करने की बहुत सिंपल सी टेक्निक है। आप एक चेयर बना दो, उसमें ये छह को बैठा दो, ठीक है। तो ये देखो ये छह जो है ये इस पे बैठ जाएगा टिक के, समझ गए? क्योंकि देखो अगर आप पीछे सपोर्ट नहीं देते तो छह तो ऐसा कर्व्ड होता है, छह तो ऐसा गिर जाता है ना, छह गिर जाता, लेकिन क्योंकि हमने सपोर्ट दे दिया इसलिए छह नंबर जो है वो सपोर्ट के साथ रुक गया। That is छह महीने में सपोर्ट के साथ बच्चा बैठ पाता है। याद रहेगा? तो भाई तीन महीने में नेक होल्डिंग कर ली, चार से छह महीने में रोल ओवर कर लिया, छह महीने में सिटिंग विद सपोर्ट कर लिया। अब जब बच्चा आठ महीने का हो जाता है ना, तो वो जो सिटिंग विद सपोर्ट था, आठ महीने में उसको किसी सपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी और बिना सपोर्ट के भी बच्चा बैठ पाएगा। ये कैसा दिखता है? तो ये देखो, ये जो छोटू बेबी है प्यारा सा, ये विदाउट सपोर्ट भी बैठ पा रहा है, है ना। तो ये यहाँ पे आप देखोगे ये प्यारे से छोटू बेबी को, तो ये विद सपोर्ट बैठ रहा है, जबकि यहाँ पे आप देखोगे छोटू बेबी को तो विदाउट सपोर्ट आराम से ये बैठ पा रहा है। समझ गए? तो ये है जब बच्चा आठ महीने का हो जाता है तो विदाउट सपोर्ट आराम से बैठ पाता है। इसको याद कैसे करेंगे? तो यहाँ पे देखो ये है आपका आठ, आठ में आप ऐसे दो पांव बना दो, दो हाथ बना दो और स्माइलिंग बेबी बना दो, तो ये छोटू बेबी आठ नंबर का आराम से विदाउट सपोर्ट बैठ पा रहा है।
देखा, ये आठ है, आठ को आप ऐसे पाँव बना दो, मुड़े हुए पाँव बना दो, हाथ बना दो, छोटू बेबी विदाउट सपोर्ट बैठ पा रहा है। तो आप याद कर सकते हो आठ महीने में छोटू बेबी विदाउट सपोर्ट के बैठ पाएगा। अब आठ महीने की ही उम्र में बच्चा क्रॉल भी करता है। क्रॉल का मतलब क्या होता है? आपको ना तीन शब्द यूज होंगे, क्रॉलिंग, क्रीपिंग, क्रूजिंग। तो क्रॉल करता है। क्रॉल कैसे? क्रॉल जो होता है ना बच्चा, जब चेस्ट और एब्डोमेन जो है उसका पेट और छाती जो है वो जमीन को छुए रहेंगे और ऐसे क्रॉल कर करके आगे बढ़ेगा। तो यहाँ देखो, ये आपको क्रॉल दिख रहा है, ये बच्चे का पेट, बच्चे की छाती, ये दोनों जमीन को छुए हुए हैं, गद्दे को छुए हुए हैं और उसके बाद वो आगे बढ़ रहा है। ऐसा आपने जानवरों में किन्हीं में देखा है? रेप्टाइल्स आपने देखे हैं? रेप्टाइल्स में सांप वगैरह जो होते हैं वो ऐसे ही क्रॉल करते हुए नहीं आगे जाते हैं, तो वैसा ही उसी को कहते हैं क्रॉलिंग या क्रॉल। तो इसको याद कैसे करेंगे? ये जो आठ है, आप ये दो सांप की मदद से आठ बना दो, एक सांप दो सांप। तो सांप क्या होते हैं, रेप्टाइल्स क्या करते हैं, क्रॉल करते हैं। तो बच्चा आठ महीने की उम्र में क्रॉल करेगा। ऐसे आप याद कर सकते हो कि क्रॉल, क्रॉल कौन करता है, सांप क्रॉल करता है। तो दो सांप की मदद से आपने आठ बना दिया तो बच्चा क्रॉल करेगा आठ महीने की उम्र में। ऐसे याद कर सकते हो, ठीक। अब भाई साहब आती है दस महीने का हो गया बच्चा। दस महीने की उम्र में बच्चा क्रीपिंग करेगा। क्रीपिंग क्या होता है? क्रॉल के ऊपर का वर्जन, यानी कि अब बच्चा घुटने और हाथ के बल पे चलेगा, यानी चेस्ट और एब्डोमेन जो है वो जमीन को नहीं छुएगा। और फिर बच्चा ऐसा घोड़ा बन के आगे नहीं चलते हैं जो, वो दसवें महीने में, ये देखो इसको कहते हैं आपका क्रीपिंग। जब हाथ और घुटनों की मदद से बच्चा चल रहा है और छोटू बेबी का देखो चेस्ट, पेट, ये दोनों ही जमीन को नहीं छुआ है, तब कहते हैं कि बच्चा जो है वो क्रीपिंग कर रहा है। तो क्रीपिंग किसको करते हैं? जब घोड़ा बन के बच्चा चलता है ना, घुटनों और हाथ की मदद से चेस्ट और एब्डोमेन जमीन को नहीं छू रहे हैं, तब उसको कहते हैं क्रीपिंग। याद कैसे करेंगे? तो क्रीपिंग के लिए याद करना है आपको, तो एक घोड़ा इमेजिन करो और घोड़े के ऊपर लिख दो दस नंबर। तो दस नंबर में दस महीने की उम्र में बच्चा घोड़ा बन के क्रीपिंग करेगा। ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक। अब यही जो दस महीने की उम्र होती है ना, इसमें ना बच्चा विद सपोर्ट खड़ा भी हो जाता है। अगर आप कोई सपोर्ट दोगे ना तो सपोर्ट को पकड़ के बच्चा थोड़ी देर खड़ा रहेगा, उसको अपने आप दस महीने की उम्र में बच्चा सपोर्ट की मदद से खड़ा हो जाता है। इसको याद कैसे करेंगे, पहले देख लेते हैं ये दिखता कैसा है। तो ये देखो यहाँ पे छोटू बेबी को देखो, आपने सपोर्ट दे दिया तो सपोर्ट की मदद से छोटू बेबी खड़ा हो गया है, ठीक है। तो इसको याद कैसे करेंगे? याद करने के लिए आप देख सकते हो कि भाई यहाँ दिख रहा है आपको, ये दस ऐसे बनाओ, दस। अब दस में से एक तो हो गई छड़ी जिसकी मदद से वो खड़ा होगा, और जो जीरो है उसके दो पांव और दो हाथ बना दो, तो ये दस का एक हो गया, और एक को पकड़ के जो खड़ा है वो जीरो खड़ा है, तो एक दस, दस में ये देखो आपको सपोर्ट के साथ ये खड़ा हुआ है। तो दस महीने की उम्र में छोटू बेबी जो है वो विद सपोर्ट खड़ा हो पाएगा। समझ गए? तो दैट इज दस महीने में स्टैंड विद सपोर्ट। अब आता है ग्यारहवां महीना। ग्यारहवें महीने में ना क्रूजिंग करता है बेबी। क्रूजिंग का मतलब क्या होता है? अब यहाँ पे ऊपर दसवें महीने में किसी सपोर्ट के साथ खड़ा तो हो गया था, अब वही सपोर्ट को पकड़ पकड़ के चलेगा। तो वही जैसे फर्नीचर वगैरह है उनको पकड़ के ऐसे साइडवेज वॉक करना शुरू कर देता है बेबी, और उसको कहते हैं कि भाई बच्चा क्रूज कर रहा है। ये कैसे दिखता है? तो ये देखो, ये जो छोटू बेबी है इसने ऐसा फर्नीचर को पकड़ लिया और फर्नीचर को पकड़ के ये चल रहा है। तो दैट इज योर क्रूजिंग, कि फर्नीचर को पकड़ के ऐसे साइड वे साइडवेज में मूव करता है बेबी, उसको कहते हैं क्रूजिंग। समझ गए? तो ये शब्द याद रखना, दैट इज कि भाई साहब क्रॉल क्या होता है, भाई साहब क्रीपिंग क्या होता है, और भाई साहब क्रूजिंग क्या होता है। ये तीन चीजें याद रखना, इस पे एमसीक्यूज और वाइवा बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। ठीक, तो ये हो गया हमारा क्रॉल, क्रीपिंग और क्रूजिंग। ग्यारहवें महीने में बच्चा क्रूजिंग करना शुरू कर देता है। अब आता है भाई साहब बारहवें महीने का बच्चा। बारह महीने यानी लगभग एक साल का बच्चा हो गया है। तो बारह महीने में क्या क्या करेगा? बारह महीने में स्टैंड विदाउट सपोर्ट, याद है दसवें महीने में स्टैंड विद सपोर्ट था, उसके बाद पकड़ के साइड में फर्नीचर पकड़ के चलना शुरू किया था। अब बारहवें महीने में विदाउट एनी सपोर्ट बच्चा खड़ा हो पाएगा। तो यहाँ पे देखो आप कि जो बच्चा है स्टैंडिंग विदाउट सपोर्ट में याद कैसे करेंगे? दो तरीके हैं याद करने के स्टैंड विदाउट सपोर्ट के। सबसे पहला तरीका तो भाई ये देखो, बारह नंबर जो हमने याद है हमने दस नंबर में बनाया था दस महीने में, ये पकड़ के खड़ा हुआ है। जबकि जब हम बारह महीने का बनाएंगे तो एक एक को बना दो वही छड़ी, मगर अब दो को उसकी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि दो के दो पांव पे खड़ा हो जाएगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो, एक छड़ी लेकिन उसकी जरूरत नहीं है, अपने दोनों पांव पे खड़ा हो जाएगा। बोलते ना अरे वाह हमारा बेबी तो एक साल का हो गया, ये हैप्पी बर्थडे है, अब हमारा बेबी अपने दोनों पांव पे खड़ा हो गया है। तो दोनों पांव पे खड़ा हो गया दो, और एक साल की उम्र में हैप्पी बर्थडे में बच्चा अपने दोनों पांव पे खड़ा हो जाएगा। That is stand without support. समझ गए?
तो ऐसे याद कर सकते हो। अब स्टैंड विदाउट सपोर्ट जब हो रहा है, अपने पाँव पे खड़ा हो रहा है, तो एक और चीज बच्चा करेगा बारहवें महीने में, that is walk with support. मतलब कि अगर आप उसको दोनों हाथ ऐसे दे दोगे, यहाँ पे आप फोटो देख सकते हो, देखो छोटू बेबी जो है आपने दोनों हाथ से पकड़ लिया तो छोटू बेबी जो है वो सपोर्ट के साथ चलना भी शुरू कर देगा। तो ये नॉर्मली कितनी उम्र में, ये जो हैप्पी बर्थडे होता है ना, तब that is बारह महीने की उम्र में छोटू बेबी जो है विद सपोर्ट चलना शुरू कर देता है। ठीक, तो ये हो गया आपका बारह महीने में। बारह महीने में दो चीज हुई, कैसे याद किया हमने, यहाँ हमने बनाया बारह, तो पहला तो हमने बिना किसी सपोर्ट के छोटू बेबी को खड़ा कर दिया और फिर दो हाथ ऐसे ले आए तो छोटू बेबी विद सपोर्ट वॉक भी करने लगा। ओके, तो बारह महीने में। फिर आता है फिफ्टींथ मंथ। अब फिफ्टींथ मंथ में ना छोटू बेबी विदाउट एनी सपोर्ट चलना शुरू कर देता है। ये देखो फिफ्टीन मंथ में छोटू बेबी बिना किसी सपोर्ट के चलना शुरू कर देगा। ये बारह महीने का था, बारह महीने में छोटू बेबी विद सपोर्ट शुरू कर रहा था चलना, और पंद्रह महीने में छोटू baby with without any support चलना शुरू कर देता है। समझ गए? तो बारह महीने, पंद्रह महीने। अब अठारह महीने में क्या करेगा? अठारह महीने में ना छोटू बेबी रनिंग शुरू कर देता है। एटीन मंथ की अगर आप बात करोगे तो एटीन मंथ में छोटू बेबी रनिंग शुरू कर देगा। देखो पंद्रह महीने को हमने कैसे याद किया था, ये फिफ्टीन मंथ आपने बनाया तो ट्वेल्व मंथ में तो सिर्फ खड़ा किया था, फिफ्टीन मंथ में हमने यहाँ पे इसको चलना भी शुरू करा दिया था, वॉक विदाउट सपोर्ट। अठारहवां जो महीना है, अठारहवें महीने में बच्चा रनिंग भी करने लगेगा। अब भाई इसको याद कैसे करेंगे? तो जो आजकल की यूथ नहीं होती है, यूथ क्या बोलती है, आ, आपने लड़की बना दी, आपने लड़का बना दिया, लोग फोन पे बात कर रहे हैं तो सबसे पहले क्या बोलते हैं, अरे यार हम बालिग नहीं हुए, जैसे ही हम बालिग हो जाएंगे, यानी कि जैसे ही हम अठारह के हो जाएंगे हम घर से भाग जाएंगे। लड़के को पता नहीं है कि भैया इक्कीस के पहले शादी नहीं कर सकता, लेकिन लड़की तो अठारह में शादी कर सकती है। तो हम अठारह के हो जाएंगे तो हम भाग जाएंगे, हम अठारह के हो जाएंगे तो हम भाग जाएंगे, तो भाग जाएंगे भाग जाएंगे अठारह, अठारह पे रनिंग। तो ऐसे याद कर सकते हो कि जैसे ही बच्चा अठारह महीने का होगा वो रनिंग शुरू कर देगा, तो अठारह महीने में भाग जाएंगे, अठारह पे भाग जाएंगे, ऐसे याद रखोगे ना, अठारह पे भाग जाएंगे तो अठारह महीने पे बच्चा रनिंग शुरू कर देगा, ऐसे याद कर सकते हो। ठीक, अब ना भागना भी शुरू कर दिया, चलना भी शुरू कर दिया। अब भागते भागते भाई साहब के सामने सीढ़ी आ गई। अब सीढ़ी का क्या, सीढ़ी पे आप कैसे याद करोगे? तो देखो, दो साल की उम्र में बच्चा दोनों पांव रखेगा एक स्टेप पे, फिर दोनों पांव रखेगा दूसरे स्टेप पे, फिर दोनों पांव रखेगा तीसरे स्टेप पे, तो टू फुट्स पर स्टेप दो साल की उम्र में। तीन साल की उम्र में क्या होगा? तीन साल की उम्र में वन फुट पर स्टेप तो कर पाएगा, लेकिन सिर्फ चढ़ पाएगा, उतर नहीं पाएगा। उतरेगा कब? चार साल की उम्र में वन फुट पर स्टेप रख के उतर भी पाएगा। तो ये तीन चीज आपको सीढ़ी पे याद रखनी है, दो तीन चार। दो साल की उम्र में टू फुट पर स्टेप रख के चढ़ पाएगा, मतलब एक सीढ़ी पे एक पांव रखा, फिर दूसरा पांव रखा, फिर अगली सीढ़ी पे एक पांव रखा, दूसरा पांव रखा, फिर अगली सीढ़ी पे एक पांव रखा, फिर दूसरा पांव रखा, फिर अगली सीढ़ी पे एक पांव, दूसरा पांव, ऐसा। जबकि जब तीन साल का हो जाएगा तो एक पांव एक सीढ़ी पे, दूसरा पांव दूसरी सीढ़ी पे, एक पांव तीसरी सीढ़ी पे, फिर अगला पांव चौथी सीढ़ी पे, ऐसा। मगर सिर्फ चढ़ ही पाएगा। उतरने के लिए चार साल का वेट, जब चार साल का हो जाएगा तब नॉर्मली वो उतर पाएगा। अब सवाल ये आता है कि इसको याद कैसे करना है। इसको याद बाद में, पहले एक और चीज है जो तीन साल की उम्र में चल कर पाएगा वो, that is तीन साल की उम्र में वो तीन पहिए की साइकिल चला पाएगा, यानी ट्राई साइकिल चला पाएगा तीन साल की उम्र में। तो ये तो इजी है ना, थ्री फॉर थ्री। तो ऑन थ्री इयर्स, तीन साल की उम्र में तीन पहिए की साइकिल, that is try cycle वो चला पाएगा। ठीक, अब सवाल ये आता है कि ये याद कैसे करें, दो तीन चार साल वाला, दो तीन चार। तो दो साल की उम्र में क्या कर रहा था, दो पे दो, two step, I mean two foot पर स्टेप, ठीक है। तो दो साल की उम्र में टू फुट पर स्टेप, तो ये तो याद इजी इजी है, टू फॉर टू ऐसे याद कर लो। तो टू फॉर टू, दो साल की उम्र में दो फुट पर स्टेप। कंफ्यूजन कहाँ होता है, कितने साल की उम्र में वन फुट पर स्टेप चढ़ पाएगा और वन फुट पर स्टेप उतर पाएगा, इसमें कंफ्यूजन होता है। तो ये कैसे याद करेंगे? तो ये देखो, ये आपने बनाया क्या, तीन, फिर आपने बनाया तीन, फिर आपने बनाया तीन, फिर आपने बनाया तीन। तो यहाँ पे क्या होगा बेबी, जब भाई बेबी तीन साल का हो जाएगा तो वन फुट पर स्टेप से चढ़ पाएगा, एक पांव फिर दूसरा पांव फिर एक पांव फिर दूसरा पांव। तो क्या आपने समझा यहाँ पे, तीन साल की उम्र में छोटू baby one foot पर स्टेप अपवर्ड चढ़ पाएगा, सीढ़ी चढ़ पाएगा तीन साल की उम्र में। उतरने के लिए चार साल की उम्र है, तो ये देखो, ये आपने बनाया चार, फिर ये आपने बनाया चार, फिर ये आपने बनाया चार, फिर ये आपने बनाया चार। तो चार साल की उम्र में क्या होगा, छोटू बेबी वन स्टेप रखा, अगले, अगला स्टेप अगले पांव पे, अगला स्टेप अगला पांव अगले स्टेप पे, फिर चार बनाया तो अगला पांव अगले स्टेप पे। तो चार साल की उम्र में छोटू बेबी जो है वो one step one foot पर स्टेप के हिसाब से उतर पाएगा। तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि तीन साल की उम्र में ये देखो तीन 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 बनाए, यानी कि एक फुट पर स्टेप रख के चढ़ पाएगा। और चार साल की उम्र में देखो चार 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 बनाए तो एक फुट पर स्टेप के हिसाब से वो उतर पाएगा। समझ गए? तो तीन साल में वन फुट पर स्टेप चढ़ पाएगा, चार साल की उम्र में वन फुट पर स्टेप उतर पाएगा। याद रहेगा? ये याद रखना, इसमें कंफ्यूजन होता है, अब नहीं करना है कंफ्यूजन। ओके, ठीक है। तो हमने ये तो समझ लिया कि भैया ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। सारे कंफ्यूजन दूर, सारी फोटोज आपने देख ली कि भाई नेक होल्डिंग क्या होती है, रोल ओवर क्या होता है, सिटिंग विद सपोर्ट क्या होता है, सिटिंग विदाउट सपोर्ट क्या होता है, क्रॉल क्या होता है, क्रीपिंग क्या होता है, स्टैंड विदाउट विद सपोर्ट क्या होता है, क्रूजिंग क्या होता है, वॉक विद सपोर्ट क्या होता है, वॉक विदाउट सपोर्ट क्या होता है। ठीक, अब भाई साहब आता है फाइन मोटर डेवलपमेंट। तो फाइन मोटर डेवलपमेंट में फाइन चीजें करेगा, तो फाइन चीजों के लिए उसको हाथों और उंगलियों की जरूरत पड़ेगी। तो ये हाथ और उंगलियों में जो डेवलपमेंट होता है और वो किस तरह से चीजों को पकड़ता है, लिखता है, क्यूब्स बनाता है, ये सारी चीजें आएंगी। ठीक, तो शुरू करते हैं फाइन मोटर डेवलपमेंट। तो जीरो टू थ्री महीने में जो बच्चा है वो पाल्मर ग्रास्प आ जाएगा। पाल्मर ग्रास्प क्या होता है? पाल्मर ग्रास्प होता है जब बच्चा उंगलियों के साथ साथ पूरे पंजे की मदद से चीजों को पकड़ता है। ठीक है, ये कैसा दिखता है? तो ये देखो, छोटे बेबी को आप ना छोटी सी उंगली दोगे तो वो क्या करता है, ऐसे पूरे के पूरे पंजे और उंगलियों की मदद से चीजों को पकड़ता है, सिर्फ उंगलियों की मदद से नहीं। उसको कहते हैं पाल्मर ग्रास्प। ये देखो, पाल्मर ग्रास्प में ही पाम लिखा हुआ है, पाम मतलब पंजा। तो पाल्मर ग्रास्प कब आता है? तो पाल्मर ग्रास्प जो होता है वो आपको जीरो टू थ्री महीने की उम्र में आ जाएगा। समझ गए? तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि पाल्मर ग्रास्प जो है, अब अगर इसको याद करना है तो इसके दो तरीके हैं। पहला तो पाल्मर ग्रास्प, ये देखो इसमें दिख ही रहा है कि आपने तीन बनाया और तीन के आगे ऐसे आपने बना दिया तो ये पूरी पूरी उंगली। और दूसरा तरीका इसको याद करने का पता है क्या है? पाल्मर का ये एम दिख रहा है, एम में को अगर आप टेढ़ा कर दो, ये जो आपका एम है इसको अगर आप टेढ़ा कर दो तो क्या हो जाएगा? तीन। तो लगभग तीन महीने की उम्र में आपको पाल्मर ग्रास्प आ जाता है। सिंपल, समझ गए? तो एम आ रहा है आपका पाल्मर, क्योंकि कंफ्यूजन पता क्या होता है, पाल्मर ग्रास्प और पिंसर ग्रास्प में कंफ्यूजन आता है। तो पाल्मर में आपको एम दिख रहा है, एम को अगर आप, ये आपका एम है, एम को अगर आप टेढ़ा कर दोगे तो क्या हो जाएगा, एम को अगर आप टेढ़ा कर दोगे तो हो जाएगा पिंसर ग्रास्प। समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक। ओके, उसके बाद क्या, उसके बाद आता है आपका, उसके बाद आता है बाइडेक्स्ट्रस और यूनिडेक्स्ट्रस, ठीक है। तो भाई बाइडेक्स्ट्रस और यूनिडेक्स्ट्रस क्या होता है? तो बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प होता है जब बच्चा दोनों हाथों से चीजों को पकड़ने की कोशिश करता है, उसको कहते हैं बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प। तो ये देखो, बच्चा दोनों हाथों से चीजों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है, इसलिए इसको कहते हैं बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प। ओके, अब इसको याद कैसे करेंगे? तो बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प जो होता है वो लगभग चार महीने की उम्र में आता है। तो चार महीने की उम्र में आपको बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प मिलेगा। तो एक चार बनाया आपने, फिर उसी चार को आपने उल्टा बनाया और दोनों में आपने हाथ बना दिए। तो दो चार की आपको जरूरत पड़ी तो दोनों हाथों से उसने पकड़ लिया चीजों को, that is बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प। वो कुछ इस तरह से पड़ता है। ये देखो एक हाथ, ये देखो दूसरा हाथ, that is बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प, ठीक है। उसके बाद आता है यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प। तो भाई पांच महीने की उम्र में यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प, यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प क्या होता है कि बच्चा एक हाथ से ही चीजों को पकड़ लेता है। पहले दोनों हाथ से पकड़ता था, अब एक ही हाथ से पकड़ लेता है। कैसे? तो ये देखो, आ, ये आपका आ गया पाल्मर ग्रास्प, उसके बाद आया बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प, उसके बाद आता है यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प कि बच्चा एक हाथ से ही छोटू बेबी चीजों को पकड़ पा रही है, that is यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प, ठीक है। तो अब अगर आप कोई चीज दे, दोगे ना तो वो एक हाथ से ही उसको पकड़ेगी, जबकि उसके पहले दोनों हाथों को। तो बच्चे जब पांच महीने की हो जाती है तब एक हाथ से ही चीजों को पकड़ने की कोशिश करती है, that is यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प, ठीक। उसके बाद जब बच्चा बारह महीने का हो जाता है तब आती है पिंसर ग्रास्प। पिंसर ग्रास्प क्या होती है, पहले पिंसर ग्रास्प समझ लेते हैं। पिंसर ग्रास्प जो होती है ना वो होती है इंडेक्स फिंगर और थंब की मदद से चीज को पकड़ के उठाना, that is pincer grasp. तो ये जो पिंसर ग्रास्प होती है ना, अब ये भी पिंसर ग्रास्प जो है वो दो तरह की होती है, मैच्योर पिंसर ग्रास्प और इमेच्योर पिंसर ग्रास्प। आपको तो मुख्यतः पिंसर ग्रास्प मैच्योर ही याद रखनी है, तो मैच्योर पिंसर ग्रास्प जो होती है वो बारह महीने की उम्र में आती है।
हाँ, इमेच्योर ग्रास पिंसर ग्रास कब आती है? तो इमेच्योर पिंसर ग्रास जो होती है वो नौ महीने की उम्र में आती है। अब सवाल ये है कि इसको याद कैसे करेंगे? तो देखो, सबसे अच्छा तरीका है आप लिख दो भाई साहब कि आपने लिख दिया P I N C E E और आपने लिख दिया यहाँ आर, ठीक है। तो ये जो है पी, इसको अगर आप उल्टा कर दोगे तो हो जाएगा नाइन और ये आई का आई रहेगा। तो इमेच्योर पिंसर ग्रास कब आएगी? नौवे महीने में आएगी। बन गया इमेच्योर पिंसर ग्रास नौवे महीने में आएगी। ऐसे ही ये जो ई है इसको अगर आप थोड़ा सा टेढ़ा कर दो तो क्या हो जाएगा ये एम, और ये जो आर है, आर में ही देखो वन टू, तो एक और दो, तो मैच्योर पिंसर ग्रास जो है वो बारह महीने में आएगी। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि इमेच्योर पिंसर ग्रास नौ में और मैच्योर पिंसर ग्रास बारह महीने में। तो एक्चुअली नाम में ही आपको दोनों मिल जाएगा। देखो P I N C E R pincer है ना, तो पिंसर में पी और आई, तो आई से इमेच्योर और पी को उल्टा कर दो तो नाइन है ना। ऐसे आखिरी का जो ई और आर है तो ई को उल्टा कर दो तो एम बन जाएगा फॉर मैच्योर, और आर जो है उसी में आपको वन और टू दोनों मिल जाएगा, तो बारह महीने में मैच्योर पिंसर ग्रास। समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो। ओके, उसके बाद भाई साहब आता है पंद्रहवां महीना। तो जब पंद्रह महीने का बच्चा हो जाता है, अब ये तो आपने याद कर लेना चार तरह की grass, that is palmar grasp, ambidextrous grasp, unidextrous grasp, pincer grasp. तीन महीना, चार महीना, पांच महीना, बारह महीना। ओके, उसके बाद ना आप, अब बच्चा पिंसर ग्रास्प आ गया है तो चीजों को एकदम, ये हमने देखा ना, चीजों को एकदम दो उंगलियों से पकड़ने लगा है। तो अगर चीजों को बढ़िया पकड़ने लगा है उंगलियों की मदद से, तो आप उसके हाथ में क्या दे दोगे? आप उसके हाथ में पेन दे दोगे। अब जब आपने उसके हाथ में पेन दे दिया ना, तो वो बहुत सारी चीजें करेगा। स्क्रिबलिंग करेगा। स्क्रिबलिंग मतलब ऐसा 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 करना, ये देखो ये है आपकी स्क्रिबलिंग। उसके अलावा वर्टिकल लाइंस भी बना पाएगा और हॉरिजॉन्टल लाइन भी बना पाएगा। तो ये हो जाएगी आपकी वर्टिकल लाइन, ये हो जाएगी आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगी, ठीक है। उसके अलावा सर्कल भी बना पाएगा, उसके अलावा सर्कल भी बना पाएगा। उसके बाद वो प्लस साइन भी बनाने लगेगा, तो प्लस साइन भी बनाने लगेगा, फिर ट्रायंगल भी बना पाएगा, और उसके बाद सबसे आखिरी में सबसे मुश्किल जो है that is diamond, वो भी बना पाएगा। पर ये कौन कौन सी उम्र में कर पाएगा ये हमको याद करना है, ठीक। तो सबसे पहले याद करते हैं हम कि भैया स्क्रिबलिंग कब कर पाएगा।
तो ये आप एक इमेज है, इससे भी याद कर सकते हो कि भाई देखो सबसे पहले तो ऐसे छोटे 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 बाल बना दो, that is scribbling, that is 15 month में। उसके बाद आपने ऐसी एक वर्टिकल लाइन बना दी, तो नाक एक ही होती है, तो एक तो एक साल छह महीने में वर्टिकल लाइन बना पाएगा, दैट इज 18 मंथ में वर्टिकल लाइन। अब यहाँ पे देखो दो हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो दो साल में वो हॉरिजॉन्टल लाइन बना पाएगा, ठीक है। उसके अलावा सर्कल, तो सर्कल कैसे, सबसे पहले चीज स्क्रिबलिंग को ना एक और तरीके से आप याद कर सकते हो। कैसे, तो आपको स्क्रिबलिंग कौन से महीने में, स्क्रिबलिंग आपको पंद्रहवें महीने में कर रहा है, ठीक है। तो ये आपने एक लिखा और ये आपने पांच लिखा। पांच कैसा होता है, पांच एस के जैसा होता है, तो ये S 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 S, यही तो स्क्रिबलिंग होती है। तो ऐसे याद कर सकते हो, पंद्रह के पांच से एस बना दो और खूब सारे एस बना दो तो स्क्रिबलिंग हो जाएगी, है ना। तो एस फॉर स्क्रिबलिंग, पंद्रह में भी एस आपको मिल गया, तो ऐसे आप याद कर सकते हो पंद्रह महीने में स्क्रिबलिंग, ठीक है। उसके बाद वर्टिकल लाइन कब, तो ये देखो एक नाक थी तो एक साल छह महीने में वर्टिकल लाइन, ऐसे याद कर सकते हो। हॉरिजॉन्टल लाइन कब, तो ये देखो दो आंखें थी ना, तो दो हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो दो साल की उम्र में हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक। अब तीन साल की उम्र में ना सर्कल बना लेता है वो, तीन साल की उम्र में सर्कल, ये कैसे याद करोगे, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये देखो ये तीन के ही अंदर एक सर्कल दिख रहा है, दिख रहा है, बना के दिखाते हैं आपको। तीन साल की उम्र में सर्कल बना लेगा, तीन साल की उम्र में सर्कल बना लेगा, ठीक है। तीन साल की उम्र में सर्कल, इजी। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भाई तीन साल की उम्र पे सर्कल बना लेगा। चार साल की उम्र में प्लस साइन, तो अगर आप देखो तो चार में ही प्लस होता है। अरे बचपन में जब हम लिखते थे चार लिखो, कैसे लिखोगे, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। तो चार कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं ना चार। तो भाई चार जब आप लिखोगे तो आपको प्लस साइन तो उसके अंदर ही दिख रहा है, देखो ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये प्लस साइन तो चार के अंदर ही है, है ना। तो प्लस साइन कितने समय में बना पाएगा बच्चा, प्लस साइन चार साल की उम्र में प्लस साइन बना पाएगा। इजी है, ठीक। अब आता है भाई कि पांच साल की उम्र में ट्रायंगल बना पाएगा। तो अगर आप पांच को देखोगे तो उसके दो छोर जोड़ दो तो वो ट्रायंगल ही बन जाएंगे। बना के दिखाएं तो ये है आपका पांच, तो इस छोर को जोड़ दो एक ट्रायंगल, इस छोर को जोड़ दो तो ट्रायंगल। ट्रायंगल बनाना सीख गया पांच साल की उम्र में। ये देखो पांच तो ऐसी आपने लाइन जोड़ दी ट्रायंगल, ऐसी आपने लाइन जोड़ दी ट्रायंगल, तो पांच साल की उम्र में बच्चा ट्रायंगल बनाना सीख जाएगा। समझ गए? अब आता है भाई साहब डायमंड। तो डायमंड में सिक्स इयर्स की एज में डायमंड बना देगा, तो छह के नीचे ही डायमंड होता है, बना के दिखाएं। तो ये हो गया आपका छह, तो छह साल की उम्र में डायमंड बन गया। ये हो गया आपका छह, तो छह साल की उम्र में डायमंड बन गया। ये हो गया आपका छह, तो छह साल की उम्र में डायमंड बना लेगा बच्चा। याद रहेगा? तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि छह साल की उम्र में बच्चा डायमंड बना पाएगा। ठीक, तो ये तो हो गई लिखने वाली चीजें जो बच्चा कर पाएगा। तो हमने देख लिया कि भाई scribbling, vertical line, horizontal line, circle, plus sign, triangle और डायमंड। ओके, अब अगली चीज जो आपको याद रखनी है that is कि भाई 18 महीने की उम्र में, 18 महीने की उम्र में बच्चा अपने आप चम्मच की मदद से खाना शुरू कर देता है। तो यहाँ बनाओ आप 18, 18 का एक जो है उसको बना दो चम्मच, और 18 का 8 जो है उससे बना दो बेबी। तो एक की चम्मच से बेबी खा रहा है। तो 18 महीने की उम्र में बच्चा स्पून की मदद से खुद ही चीजों को खा पाएगा। समझ गए? तो ऐसे ही आप रख सकते हो, आप 18 की उम्र में बच्चा अपनी हाथ से ही चम्मच की मदद से खा पाएगा। अब अगली चीज आपको एक और चीज याद रखनी है, यहाँ पे आपको जो दिख रहा है that is 2 साल की उम्र में बच्चा कपड़े उतार तो पाएगा लेकिन पहन नहीं पाएगा। 3 साल की उम्र में बच्चा ड्रेसिंग और अनड्रेसिंग दोनों ही कर पाएगा, मगर पंगा क्या है, बटन्स ना ही लगा पाएगा ना ही खोल पाएगा। जबकि 5 साल की उम्र में बच्चा ड्रेस पहन भी पाएगा, उतार भी पाएगा बिना किसी की मदद के, और बटन और अनबटन भी कर लेगा और साथ में शू लेसेस भी बांध लेगा। ये है 2, 3 और 5 साल की उम्र में। ठीक, तो याद कैसे करेंगे? तो 2 साल की उम्र में आपने याद कर लिया कि भाई अनड्रेसिंग तो कर लेगा। 3 साल की उम्र में आपने याद कर लिया ड्रेसिंग तो कर लेगा मगर बटन नहीं लगा पाएगा। तो ये देखो 3 के बीच में ही जो गोला है उसमें बटन बना दो, है ना। तो ये है आपका 3, तो 3 में ही आपने मस्त बटन बना दी। तो 3 साल की उम्र में बच्चा कपड़े पहन तो लेगा, उतार भी लेगा, पहन लेगा, लेकिन बटन्स नहीं लगा पाएगा। तो विद तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ड्रेसिंग और अनड्रेसिंग तो कर लेगा मगर उसको मदद चाहिए 3 साल की उम्र में बटन्स को खोलने और बंद करने में। और 5 साल की उम्र में वो सब कुछ कर लेगा। देखो 5 साल की उम्र में वो शू लेसेस भी बांध ले रहा है, बटन अनबटन भी कर ले रहा है, ड्रेसिंग अनड्रेसिंग भी। क्यों? क्योंकि 2 और 3 ऐड हो गए, तो 2 प्लस तीन इक्वल टू पाँच। तो दो में ड्रेसिंग अनड्रेसिंग कर पा रहा था, तीन में ड्रेसिंग अनड्रेसिंग दोनों कर पा रहा था, पर बटन नहीं लगा पा रहा था तो बटन भी लगा लिया वो पाँच साल की उम्र में। Two plus three equal to five. तो पाँच साल की उम्र में button, unbutton, dressing, undressing, shoe laces सब कुछ कर पाएगा छोटू बेबी पाँच साल की उम्र में। ठीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हो। एक और चीज जिसपे सवाल आता है ना, जो कि आपको यहाँ पे मिलेंगे, that is cube of towers. मतलब आपने क्या कर दिया, उसको छोटे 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 क्यूब्स दे दिए, तो कितने क्यूब्स के वो टावर बना सकता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई पंद्रह महीने की उम्र में वो दो क्यूब का टावर बना सकता है, मतलब एक क्यूब के ऊपर दूसरा क्यूब रख सकता है बस। उसके बाद अठारह महीने की उम्र में वो तीन क्यूब का टावर बना सकता है, यानी कि एक टावर, उसका क्यूब, दूसरा क्यूब, तीसरा क्यूब, ऐसे वो तीन एक दूसरे के ऊपर रख सकता है। ठीक है, तीन साल की उम्र में वो नौ क्यूब एक के ऊपर एक रख सकता है, मतलब कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, नौ क्यूब एक दूसरे के ऊपर वो तीन साल की उम्र में रख सकता है। और अगर हम बात करें कि दो साल की उम्र जो छूट गया था, दो साल की उम्र में वो छह क्यूब्स, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह क्यूब्स एक के ऊपर एक बच्चा रख सकता है। ठीक, तो ये भी जब बच्चे को आप खेलने को देते हो उससे भी आप डेवलपमेंट उसका चेक कर सकते हो कि कितना हो रहा है। मगर इसको याद कैसे करेंगे, तो आप तो सिंपल सी टेबल इनकी बना लो, क्यूब ऑफ द टावर्स की यहाँ पे बनी हुई है एज और क्यूब्स। तो पंद्रह महीने की उम्र में दो क्यूब, अठारह महीने की उम्र में तीन क्यूब, दो साल की उम्र में छह क्यूब और तीन साल की उम्र में नौ क्यूब। इसको याद कैसे करेंगे, तो भाई पंद्रह पे दो और अठारह पे तीन, इसको याद कर लो। पंद्रह पे दो, अठारह पे तीन, याद कर लिया। तो हमने क्या याद किया, पंद्रह महीने में दो क्यूब, अठारह महीने में तीन क्यूब, ये याद कर लिया। अब बाकी के जो दो बचे वो कैसे याद करेंगे, ये दो को यहाँ रख दो तो दो साल, ये तीन को यहाँ रख दो तो तीन साल। दो साल की उम्र में कितने और तीन साल की उम्र में कितने, तो ये पंद्रह को यहाँ लेके आओगे तो वन फाइव, तो एक प्लस पांच इक्वल टू छह क्यूब, और ऐसे अठारह को यहाँ ले आओगे एक प्लस आठ हो जाएगा इक्वल टू नौ क्यूब। तो समझ में आया? ऐसे आप याद कर सकते हो, ऊपर के दो याद कर लो, नीचे के अपने आप हो जाएंगे। फिर से करके बताऊं, फिर से करके बताता हूं कि भाई आपको कितने पे कितना, पंद्रह महीने पे दो क्यूब, अठारह महीने पे तीन क्यूब। अब ये जो दो है इसको यहाँ रख दो तो दो साल की उम्र में, ये जो तीन है ये दो, ये तीन जो है इसको यहाँ कर दो तीन साल की उम्र में। अब ये जो एक और पांच है ना, इसको यहाँ रख दो, एक और पांच, इन दोनों को ऐड कर दो तो कितना आएगा, छह। और ऐसे ये जो अठारह है इसको इधर पे रख दो तो एक और आठ तो equal to one plus eight equals to nine. तो दो साल की उम्र में छह क्यूब और तीन साल की उम्र में नौ क्यूब। ऐसे आप याद कर सकते हो कि भाई ये दोनों को यहाँ पे रखना है हमको और ये दोनों को हमको यहाँ पे रखना है। ऐसे आपको पूरी की पूरी टेबल याद हो जाएगी। तो ये भी हमको याद हो गई कि भाई टावर और क्यूब्स कितने समय में रख पाता है। तो ये है आपका फाइन मोटर डेवलपमेंट, और याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है fine motor development. Palmar grasp, palmar grasp, उसके बाद pincer grasp, bidextrous grasp, unidextrous grasp, ये सभी आपको इमेज बेस्ड या वाइवा में क्वेश्चन आ सकते हैं। समझ गए? तो ये हमने समझ लिया कि भाई फाइन मोटर डेवलपमेंट क्या था। अब आता है आपका लैंग्वेज डेवलपमेंट। लैंग्वेज डेवलपमेंट में हमने देखा कि भाई तीन महीने की उम्र में बच्चा ना एक कूइंग साउंड निकालने लगता है, कू टाइप का एक साउंड कूइंग करने लगता है वो तीन महीने की उम्र में। तो तीन महीने की उम्र में कूइंग साउंड निकल आएगा तो सी ओ ओ, कितने शब्द कितने अक्षर हुए, तीन, तो तीन महीने की उम्र में कू। ओके, उसके बाद छह महीने की उम्र में ना आधे आधे शब्द बोल पाता है, मोनोसिलेबस रहता है, मा पा मा पा। तो एक का एक साल का आधा कितना होता है, छह महीना, तो आधे आधे शब्द मा पा, मोनोसिलेबस मा पा मा। तो बोलोगे बेटा बोलो मम्मा तो बोलेगा माँ, बेटा बोलो पापा तो बोलेगा पा, तो मोनोसिलेबस एक शब्द वो भी आधा टाइप का बोल पाता है। ठीक है, नौ महीने की उम्र में यही जो माँ और पा था ये बाई सिलेबस हो जाता है, रिपीट कर देता है, मामा पापा मम्मा पापा, तो बाई सिलेबस हो जाता है। तो छह महीने की उम्र में मोनोसिलेबस और नौ महीने की उम्र में बच्चा बाई सिलेबस हो जाता है कि मम्मा पापा। ठीक है, तो ऐसे याद कर सकते हो कि छह में मोनोसिलेबस, नौ महीने में बाई सिलेबस। अब एक साल का जब बच्चा हो जाता है ना तो एक से दो शब्द बोल पाता है। तो एक से दो शब्द में क्या आता है अगर तुम याद करो तो दो शब्द है तो हैप्पी बर्थडे, तो हैप्पी बर्थडे कितने हैं, दो शब्द हैं, है ना। एक से दो शब्द जो है वो हैप्पी बर्थडे कब आता है, तो हैप्पी बर्थडे एक साल में आता है। तो एक से दो शब्द बच्चा कब बोल पाता है, एक साल की उम्र में, मतलब हैप्पी बर्थडे एक साल में हैप्पी बर्थडे, एक से दो शब्द। ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो। फिर आता है जार्गन स्पीच कब। जार्गन स्पीच क्या होता है, जब बहुत सारे वर्ड्स एक साथ तो आ बा बा बू आ बा बू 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 ये करता है ना। तो ये कब करेगा? जैगरन स्पीच, जिसका कोई शब्द का मतलब नहीं होता है जिन अक्षरों का, और खूब सारे शब्द एक साथ बोल पाता है, that is पंद्रह महीने की उम्र में। तो पंद्रह महीने की उम्र में बच्चा खूब सारे खूब सारे खूब सारे शब्द एक साथ बोल पाता है, that is fifteen month jargon speech. तो ऐसे याद कैसे करोगे? तो ये है आपका पांच, तो इसी जो आपका पांच है इसको एक लाइन जोड़ दो बस, ये आपका पंद्रह महीना है। तो ये जो पांच है इसको ऐसा कर दो तो जे हो जाएगा, तो जैगरन स्पीच कब? पंद्रह महीने की उम्र में। ठीक, ऐसे आप याद कर सकते हो। फिर आया अठारह महीने, तो आठ से दस शब्द, तो अठारह महीने की उम्र में बच्चा आठ से दस शब्द बोल पाता है कि अब आठ से दस शब्द अठारह महीने ये याद कैसे करेंगे? तो भाई अठारह, अठारह कैसे आया? आठ प्लस दस इक्वल्स टू अठारह, तो अठारह महीने में आठ से दस शब्द बोल पाता है, सिंपल, समझ गए। उसके बाद दो साल की उम्र में एटलीस्ट दो शब्द का सेंटेंस बच्चा बोल पाता है। तो ये कैसे याद करेंगे? दो पे दो, है ना, तो दो पे दो, तो दो वर्ड का सेंटेंस, आओ खेलें, मम्मा आओ, पापा जाओ, ऐसे दो दो शब्द के सेंटेंस वो बोल पाता है दो साल की उम्र में, तो दो पे दो याद रहेगा। ऐसे जब बच्चा तीन साल का हो जाता है ना, तो अपने बारे में काफी कुछ चीजें तो बता पाता है। आपने देखा होगा ना कि बच्चा, आप किसी के घर जाते हो, छोटू बेबी रहता है, तो मम्मा पापा शो ऑफ करते हैं, बेटा बताओ अपना नाम, तो बताएगा my name is Kaku, I am three year old, I am a boy. तो नेम, एज, जेंडर, ये सब कुछ तीन साल की उम्र में बच्चा बता पाएगा। ठीक है, तो तीन साल की उम्र में तो ये तीन चीज जो लिखी है, तो एज, जेंडर, नेम, तीन साल की उम्र में अपने बारे में काफी कुछ बता पाएगा बच्चा। चार साल की उम्र में ना पूरी की पूरी स्टोरी सुना सकता है या पोएम सुना सकता है। आप जाते हो ना कब बैठते हो और बोलते हैं अरे हमारा बच्चा देखो पोएम बोलना सीख गया है, तो पोएम जो है वो चार साल की उम्र में बच्चा बोल पाएगा। तो कैसे याद करेंगे इसको? तो twinkle twinkle little star at the age of चार, तो twinkle twinkle little star at the age of चार, twinkle twinkle little star at the age of चार, तो याद हो गया। तो twinkle twinkle little star at the age of चार, याद रहेगा? Twinkle twinkle little star at the age of चार। तो चार साल की उम्र में ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार वो सुना पाएगा। याद रहेगा? चार साल की उम्र में पोएम बच्चा सुना पाएगा। याद रहेगा ना? अब आखिरी में आता है लैंग्वेज डेवलपमेंट में पांच साल की उम्र में जो छोटू बेबी है वो ना चीजों के मतलब पूछने लगेगा। तो इसको कैसे याद रखेंगे? पांच पी फॉर पांच, पी फॉर पूछेगा, तो पांच पे पूछेगा, ऐसे याद कर लो, ठीक। तो पांच पे पूछेगा, पांच पे पूछेगा, पांच पे पूछेगा, पांच पे पूछेगा, तो याद हो गया। पांच साल पे पूछेगा, तो पांच साल पे आस्क मीनिंग ऑफ वर्ड्स। मम्मा इसका मतलब क्या है, मम्मा <laughs> उसका मतलब क्या है। मुझे याद है मैं टॉकीज में दिल्ली बेली देखने गया था, एक कपल आया था अपने छोटू से बेबी को। मुझे लगता है कि बच्चा वो पांच साल का था, क्योंकि दिल्ली बेली शुरू हुई और दिल्ली बेली तो आप सबने देखी होगी, उसमें क्या क्या शुरू हुआ था। तो बच्चा मम्मा इस, इसका मतलब वहां गालियां चल रही हैं और बच्चा बेचारा गालियों के मतलब पूछ रहा है। आधे घंटे में दोनों उठ के चले गए थे। तो उससे मेरे को आज तक याद रहता है कि वो बच्चा पक्के से पांच साल का था, क्योंकि वो पांच पे पूछ रहा था कि इसका मतलब क्या, उसका मतलब क्या। तो उसमें पिक्चर में तो माँ बहन चल रहा था, तो वो बेचारे <laughs> चले गए बेबी को लेके। तो पांच पे पूछेगा, याद रहेगा। कूल। तो ये तो हो गया आपका लैंग्वेज डेवलपमेंट। अब आता है सबसे आखिरी में सोशल डेवलपमेंट भाई साहब। तो सोशल डेवलपमेंट में दो महीने के बच्चे जो होता है वो सोशल स्माइल, यानी कि लोगों को देख के मुस्कुराना शुरू कर देता है। ये देखो, ये देखो छोटू बेबी की सोशल स्माइल, दो महीने की एज में छोटू बेबी स्माइल करना शुरू कर दिए, ठीक। तो दो महीने पे सोशल स्माइल। तो अब ये याद कैसे करेंगे कि भाई दो महीने पे सोशल स्माइल, तो ये देखो, ये आपने यहाँ दो बनाया, ये आपने उल्टा दो बनाया, तो ये पूरी की पूरी स्माइलिंग फेस बन गया। ऐसे याद कर सकते हो। या दूसरी चीज कैसे याद कर सकते हो, ये है आपका टू, तो टू को उल्टा कर दो तो एस। अब कितने एस चाहिए, तो दो है तो दो एस बना दो, सोशल स्माइल। तो ऐसे भी याद कर सकते हो कि टू, टू को उल्टा बनाओगे तो एस, अब दो लिखा है तो दो एस बना दो, S for social, S for smile, social smile at the age of two month, याद रहेगा। ऐसे छह महीने की उम्र में बच्चा दूसरों को देख के डरेगा, एक स्ट्रेंजर को देख के, एक बिना पहचाने हुए आदमी को देख के डरेगा, और उसके अलावा मिरर इमेज को देख के स्माइल भी करेगा। तो स्माइलिंग एट मिरर इमेज, ये देखो, ये स्माइलिंग एट मिरर इमेज की छोटू बेबी जो है वो अपनी ही परछाई को देख के मुस्कुराएगा। ये कब होगा? ये सिक्स छोटू बेबी ये सिक्स मंथ की एज में सोशल आपको मिरर इमेज को देख के स्माइल करना मिलेगा। तो सिक्स, अब ये जो सिक्स है इसी का आप एस उठा लो तो smile at mirror image, S और आई उठा लिया आपने तो smile at your image, S और आई से आपको स्माइल एट मिरर इमेज मिल जाएगा, मिल गया। तो एस आई और एक्स, तो एस और आई आपने उठा लिया तो क्या मिल जाएगा आपको, स्माइल करेगा अपनी ही इमेज को देख के, ठीक है। उसके अलावा फिर से आप एस आई और एक्स उठा लो तो एस फॉर हो जाएगा स्ट्रेंजर और एक्स फॉर एंजाइटी में आता है आपका एक्स, तो स्ट्रेंजर एंजाइटी, तो जो पहचाने हुए लोग नहीं है उनको देख के डरेगा, ठीक, ऐसे भी याद कर सकते हो। उसके अलावा आप कैसे याद कर सकते हो कि ये देखो आपने ये सिक्स बनाया, उसके सामने इमेज मिरर बनाया, उसके आप सामने उल्टा सिक्स बना दिया, तो ये आपको ऐसा डायग्राम जो है इससे भी याद हो सकता है, स्माइल एट मिरर इमेज, तो छह और उल्टा छह बना दिया, मिरर इमेज में इसमें आपने स्माइली बना दिया, स्माइल एट मिरर इमेज, ऐसे भी याद कर सकते हो। और छह साल की उम्र में अनजान लोगों को देख के डरेगा बच्चा, तो स्ट्रेंजर एंजाइटी और स्माइल एट मिरर इमेज, ऐसे आप याद कर सकते हो छह महीने की उम्र में। उसके बाद आता है नौ महीने की उम्र, तो नौ महीने में ना बाय बाय वेव करता है, बाय बाय करना सीख जाता है। पापा मम्मी लोग ऑफिस जाते हैं, बाय बेबी, तो बच्चा बाय करता है। इसको याद कैसे करेंगे, इसको याद करेंगे, अभी तो चलो बच्चा नौ महीने का हो गया है, जब बच्चा फीटस था, माँ के पेट में था, तो माँ के पेट में जब बच्चे को नौ महीने हो गए थे तो बच्चे ने नौ महीने बाद बाहर आ गया था। तो बच्चा नौ महीने के बाद मम्मी के यूट्रस को या माँ के पेट को बाय बाय कर दिया था और बाहर आ गया था, है ना। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भैया नौ महीने में बाय बाय करके बाहर आ गया था, तो फिर नौ महीने में वो बाय बाय करना सीख जाएगा, ठीक है। तो उसको नौ महीने लगे थे माँ के पेट में, माँ के पेट को बाय बाय करने के लिए, तो ऐसे ही उसको माँ के पेट के बाहर भी नौ महीने लगे बाय बाय करना सीखने में, ऐसे याद कर सकते हो, ठीक। उसके बाद बारह महीने की उम्र में वो बॉल गेम खेल पाएगा और बुलाने पे आएगा। तो बारह में कैसे याद करेंगे, तो बारह बारह दिख रहा है आपको, तो बारह बी फॉर बारह, बी फॉर बॉल, बॉल खेलेगा बारह महीने में, और बी फॉर बारह, बी फॉर बुलाने पे आएगा, तो बारह महीने पे बुलाने पे आएगा। ये देखो बारह महीने की उम्र में बॉल गेम छोटू बेबी खेल पा रही है, ठीक है। तो अब याद कैसे करेंगे इसको, बारह महीने की उम्र में बुलाने पे आएगा, इसको याद कैसे करेंगे, तो भाई बारह है तो आपको ट्वेल्थ मैन, आपने क्रिकेट देखा होगा, ट्वेल्थ मैन होता है, है ना? तो ट्वेल्थ मैन किसमें आपने देखा, क्रिकेट वगैरह में देखा होगा। तो पहली चीज तो भाई सिंपल बॉल गेम है क्रिकेट, तो बारह महीने में ट्वेल्थ मैन जो है सिंपल बॉल गेम खेल पाता है। और ट्वेल्थ मैन फील्ड पे कब आता है आपको पता है? ट्वेल्थ मैन फील्ड पे कब आता है? बुलाने पे आता है। जब किसी को चोट लग जाती है, पानी चाहिए रहता है, तो ट्वेल्थ मैन को कॉल करते हैं और ट्वेल्थ मैन आता है। तो ऐसे याद कर सकते हो कि ट्वेल्थ मैन बुलाने पे आएगा और twelfth man plays a simple ball game. भाई अच्छा खेलता होता तो टॉप ग्यारह में होता ना, बारहवां खिलाड़ी क्यों बना? क्योंकि सिंपल बॉल गेम खेलता है, एकदम फाइन बॉल गेम खेल पाता है ना, एकदम परफेक्ट होता तो टॉप ग्यारह में रहता। तो इसलिए जो हमारा ट्वेल्थ मैन है, ट्वेल्थ मैन जो है वो सिंपल बॉल गेम खेलता है और बुलाने पे आता है। ऐसे आप याद कर सकते हो कि भैया सिंपल बॉल गेम खेलता है और देखो मम्मा बुलाती है तो छोटू बेबी आ जाता है, काकू कम यस मम। तो बारह महीने पे आपको सिंपल बॉल गेम और कॉल when called याद रखना है। उसके बाद आता है अठारहवें महीने पे डोमेस्टिक मिमिक्री। डोमेस्टिक मिमिक्री आपने देखा होगा, छोटू बेबी जो होते हैं ना नकल करते हैं। जैसे नहीं आपने भी शेव, पापा को शेव करते देखा तो छोटू बेबी भी ऐसी शेव निकाल के गाल पे लगाने लगा, या मम्मा को मेकअप करते देखा तो छोटू बेबी भी आईने के सामने जाके कुछ कुछ चीज उठा के लगाने लगी। तो दैट इज डोमेस्टिक मिमिक्री। या सामने डॉगी भौंक रहा है तो उसको देख के छोटू बेबी भी वाह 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 कर रहा है। तो ये सब कब करता है? अठारह महीने की उम्र में। याद कैसे करेंगे इसको? तो एक और आठ, तो ये जो एक है इससे आपका डी बन गया, ये जो आठ है इसमें देखो आपका एक एम टेढ़ा, एक एम टेढ़ा, ये दोनों एम मिलके क्या बन गए? आठ बन गए। तो M domestic mimicry. Domestic mimicry कैसे याद करेंगे? तो डोमेस्टिक मिमिक्री, तो यहाँ से डी से आपने एक डंडी निकाल ली और ये जो एम है इसको टेढ़ा किया तो दो एम लगा दिए तो आठ बन गया। तो domestic mimicry at the age of eighteen month, ऐसे आप याद कर सकते हो। ठीक, तो इतनी चीजें तो एटलीस्ट आपको पता होनी चाहिए milestones में या developmentalmilestones में। ठीक, तो developmentalmilestones में इतनी चीजें तो आपको पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की तो भाई साहब थ्योरी में आपको सीधा सीधा developmentalmilestones, हालांकि ये पीडिया का क्वेश्चन आता है लेकिन psm में भी आपको developmentalmilestones पे सवाल आ सकता है। तो वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है कि कोई एक पूछ लिया जाए फाइन मोटर डेवलपमेंट या ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट या लैंग्वेज डेवलपमेंट या सोशल डेवलपमेंट, किसी भी एक पे, या सीधा सीधा शॉर्ट नोट आ जा सकता है आपको developmentalmilestones पे, तो आपको बताते आना चाहिए। उसके बाद बात करूँ मैं वाइवा की, तो भाई साहब बहुत सारी चीजें हैं। नेक होल्डिंग कितने में होती है, रोल ओवर कितने में होता है, क्रॉल कितने में, क्रीपिंग कितने में, क्रूजिंग कितने में, और इन सब का मतलब, क्रॉल का मतलब क्या होता है, क्रीप का मतलब क्या होता है, क्रूज का मतलब क्या होता है, इनका मतलब भी पूछ लेते हैं, तो वाइवा में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं फाइन मोटर की, तो सीधा सीधा वाइवा पूछ लेते हैं पाल्मर ग्रास्प क्या होता है, पिंसर ग्रास्प क्या होता है, उसके अलावा बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प क्या होता है, यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प क्या होता है, और ये सब कब करता है बच्चा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है वाइवा के लिए। अगर मैं बात करूं लैंग्वेज डेवलपमेंट में, तो सीधा पूछ लेते हैं जार्गन स्पीच क्या होती है, मोनोसिलेबस क्या होता है, बाइसिलेबस क्या होता है, और ये कब करता है बच्चा, तो ये आपको पता होना चाहिए। और सोशल स्माइल का मतलब क्या होता है ये पूछते हैं वाइवा में, और कब करता है ये भी पूछ सकते हैं वाइवा में, ठीक। तो ये तो हो गया वाइवा का। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो एमसीक्यूज में ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो पूछी जाती है ना, ये सभी पे एमसीक्यूज बन सकते हैं, लेकिन कुछ specific neck holding, roll over, crawl, creep, cruising, इनके ना ये इमेज भी दे सकते हैं कि ये बच्चा नेक होल्डिंग का है, ये रोल ओवर का है, ये देखो sitting with support, sitting without support, crawl, उसके अलावा क्रीपिंग की इमेज दे दिया आपको, standing without support, cruising, walk with support, walk without support, आपको इमेज दे देंगे और पूछेंगे कि भैया कौन से महीने में ये चीज बच्चा करना शुरू करेगा, तो आपको ये चीज याद होनी चाहिए, ठीक। उसके बाद अगर मैं बात करूं, ये तो हो गया आपका क्रॉस। अगर मैं फाइन मोटर डेवलपमेंट की बात करूं तो फिर वही palmar grasp, bidextrous, unidextrous, pincer grasp, ये सब आपको एमसीक्यूज आ सकते हैं, किसी पे भी आ सकता है, इन पे स्पेसिफिकली आते हैं और ना आपको ऐसे इमेज दे देंगे। अब आपको समझना है कि ये जो छोटू बेबी है ये पाल्मर ग्रास्प कर रहा है तो कब आता है, ये देखो छोटू बेबी जो है वो बाइडेक्स्ट्रस ग्रास्प कर रहा है तो ये कब आता है पूछ लेते हैं। फिर यूनिडेक्स्ट्रस ग्रास्प छोटू बेबी कर रहा है तो ये कब आता है, पिंसर ग्रास्प छोटू बेबी कर रहा है तो ये कब आता है। ये आपको इमेज बेस्ड क्वेश्चंस में वो दे सकते हैं, ठीक। उसके बाद अगर लैंग्वेज डेवलपमेंट के एमसीक्यूज की बात करूं तो cooing, monosyllables, bisyllables, jargon speech, मुख्यतः इन पे तो आपको एमसीक्यू आ ही सकते हैं, बाकी चीजों पे भी आ सकते हैं, तो याद होने चाहिए। ऐसे ही सोशल स्माइल पे आपको एमसीक्यू आ सकता है और स्माइलिंग एट मिरर इमेज इस पे भी आ सकता है। तो आपको ये सीधी सीधी एक इमेज दे सकते हैं वो, या तो सोशल स्माइल की या प्ले विद बॉल गेम या फिर in fact smiling at mirror image, इस पे तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है एमसीक्यू, तो इस पे भी आपको आ सकता है, डायरेक्ट पूछ लेते हैं और आपको बताते आना चाहिए, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको developmentalmilestones या fine motor, gross motor development और इन सब चीजों पे आना चाहिए। Thank you.